व्यूअर्स, बिरयानी बनाने के लिए हमें एक किलो chicken चाहिए, एक किलो टमाटर, आधा किलो प्याज, एक बड़ा टुकड़ा अदरक का, लहसुन आप पिसा हुआ मैंने रखा है तो दो चम्मच, साबुत गरम मसाले जिसमें दालचीनी, लौंग, इलायची, मोटी इलायची, पतली छोटी इलायची, ज़ीरा, काली मिर्च, तेज़ पत्ता, जायफल, जावित्री और सूखा धनिया साबुत। स्पाइसेस में नमक, लाल मिर्च और हल्दी। सबसे पहले हम तेल जला लेंगे और उसके अंदर chicken के पीसेस को तलेंगे। हम उसको लाइट पिंक कलर तक तलेंगे। अगर आप चाहें तो डार्क ब्राउन भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर सिर्फ पिंक ही, पिंकिश ही रखे हैं। जब वो उनका कलर चेंज हो जाए तो आप उसे उस ऑयल में से निकाल लीजिए। बाद में उसी तेल के अंदर आप प्याज डालें और अदरक के टुकड़े डाल दें। जब प्याज ब्राउन हो जाए तो उसके अंदर आप लहसुन शामिल कर लें और सारे साबुत गरम मसाले डाल लें। साबुत गरम मसाले डालने से ये होता है कि जब वो तेल में तले जाते हैं तो उनका फ्लेवर अच्छा निकलता है। उसके बाद उसमें टमाटर डालें। टमाटर अपना ही पानी छोड़ेंगे और थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे। जब वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं तो उसमें पानी ऐड करें ताकि वो अच्छी तरह गल जाएं। और जब ये अच्छी तरह गल जाएंगे तो हम इसकी प्योरे बना लेंगे। ब्लेंडर फेर के इसकी प्योरे बनाएंगे। जब प्योरे बन जाएगी तो उसके बाद आप उसको हल्की आंच पे रखें भूनने के लिए और उसके अंदर नमक, लाल मिर्च, हल्दी ये ऐड करें। ये आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, जितना तेज़ और कम आप खाना चाहते हैं नमक लाल मिर्च तो उसी हिसाब से स्पाइसेस डालें। उसके बाद उसमें chicken के पीसेस डाल के उसे ढक दें और जब वो अच्छी तरह पक जाए तो उसकी थोड़ी सी भुनाई कर कर उसके अंदर थोड़ा सा हरा धनिया और लाल हरी मिर्च ऐड कर लें।
बिरयानी में तय लगाने के लिए आपको इन सारी चीज़ों की ज़रूरत है, जो मैं तय लगाते हुए आपको बताती जाती हूँ। सबसे पहले एक पतीले के नीचे आप उबले हुए चावल चावल उबाल कर उसकी पहले तय लगाएँ। सबसे पहले सादे चावल डालिए और चावल जब आप उबालेंगे तो उसके उबले, उबलते हुए पानी में आप नमक ज़रूर ऐड कीजिएगा ताकि चावल आपके फीके ना रहें, उसमें थोड़ा सा सॉल्टी टेस्ट आए। उसके बाद आप उसके ऊपर, बाद आप उसके ऊपर नींबू का रस, जिसके अंदर आपने जर्दे का रंग या फिर कोई भी food कलर ऐड किया हो, वो छिड़क दें। उसके बाद उसके ऊपर आप ब्राउन की हुई प्याज ऐड करें। उसके बाद आप उसके ऊपर आलूओं की लेयर लगाएँ जो आपने तल के रखे होंगे। आप चाहें तो इसको स्क्वायर शेप्स में भी काट सकते हैं, ट्रायंगल शेप में भी काट सकते हैं। उसके ऊपर मैंने धनिया और हरी प्याज की थोड़ी सी स्प्रिंकल किया है और ऊपर से उबले हुए अंडे की लेयर्स लगाई हैं काट के। आप चाहें तो इसमें कोई भी वेजिटेबल्स काट के ऐड कर सकते हैं, टमाटर, शिमला मिर्च कुछ भी रख सकते हैं लेयर्स में। इसके बाद अंडों के ऊपर आप अपने chicken के मसाले की पूरी लेयर ऐड कर दें। याद रखिएगा कि बिरयानी में सबसे बे सबसे मेन चीज़ होती है chicken का मसाला। जितना ज़्यादा आपकी ग्रेवी होगी उतनी रिच आपकी बिरयानी बनेगी। उसके बाद दोबारा आप उसके ऊपर चावलों की लेयर लगाइए। इन उबले हुए चावलों के अंदर आप उबालते वक्त थोड़ा सा सोया भी डाल सकते हैं, ज़ीरा भी डाल सकते हैं अगर आप चाहें कि चावलों को अच्छी लुक आए। उसके बाद वही प्रोसीजर दोबारा रिपीट करना है कि नींबू वाला रस डालना है आपने ऊपर, जिसमें उसके बाद आलू की लेयर ऊपर रख लें, ब्राउन की हुई प्याज की लेयर ऊपर डालें।
और इसको तवे के ऊपर रख कर इस पतीले को तवे, तवा को रखिए, उसके ऊपर पतीले को रखिए और इसके ऊपर कोई भारी चीज़ रख दीजिए जो इसके ऊपर ढक्कन को टाइटली बंद रखे और अंदर से।